जिस अधीश प्लाग में सर्कार मदीना ने फर्माया कि साथ किसम के आदमी अर्ष अधीम के साय में चाओं में अराम से शुचून से मोंगे उन में से एक चीज ये भी थी उन साथ आदमियों में से एक वो भी है कि सद्का और खेरात किस तरह पर करें कि जाएं हाथ से देख और पाएं को पता न चले गुरान करीम में दोन्यों चीजों पर करक्त सराहतन वजाहत परमाई है इंतु बिदु सदकाते का मियम मांगी वे इंतु फूहा बतुतु अल्पकरा वहुआ खेर ल्लतु परमाया अगर तुम सद्का और खेरात चुपा कर दो तो तुमारे लिए ज्यादा बेसर है और अगर अलामिया दो तो तुमारे लिए फिर भी बेसर है छुपा कर देने में मसलिहत ये हैं कि दूसरों को पता ना चेले अल्ला पाथ उस इबादत से बे इंतहा खुश होते हैं जो सिर्फ अल्ला को पता चेले एक अधित में आपरवाय नभी अकरीम ने जो मैदान हशर में आवाज लगेगी वहां है वो लोग जो रातों को मुझे याद किया करते थे एलाम किया जाएगा आओ नूर वाले मिंबरों के बैठ जाओ तुम अंधेरों में मुझे याद किया करते थे आज नूर आनी मिंबरों के बैठ जाओ एक और हगीत में आप फर्माय नभी उप्रीम ने कि जब आग भी छुपा करके कोई इबादत करता है मक्थी इबादत करता है और अल्ला ताला से उसके उप्दूलियत की उमीद रखता है तो खुदावन के उससे बहुत राजी होते है मेरी राह में जो खरच करने वाले लोग है वो दिन में करें या रात में करें वो एलानिया करें या सुपा करके करें बहरहाल अल्ला पात के नभी ने इंशाद धर्माया से लल्ला अले सलम में कि अल्ला को वो बंदा ज्यादा महभूब है वो बंदा ज्यादा पसंद है जो छुपा करके सब्का करें किसी को पता ना चलें इसमें एक सायदा यह है कि आत्मी रियाकारी से बढ़ जाता है और रियाकारी बहुत बड़ी बेमारी है अंदाजा लगाया होगा आत्मी जब अल्ला के नाम से कुछ देखता है तो यह उमीद करता है कि जिसको मैंने दिया वो आगे से यूँ कहे जजात ल्ला जजात ल्ला वादी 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 बहुत मरे सखी आदमी है नफ्स इस बात का इंतजार करता है अल्ला पेरे बाल बच्चों में बरकत दे अल्ला पेरी जान में बर्कत अदा फर्माए, कारखान में बर्कत दे, दुकान में बर्कत दे कान सुनने के लिए मुंतफिर होता है कि ये लफ़ इसके मूँ छे निकले जिसको मैंने खराब दी है हाला कि उसकी जुबान के बजाए अगर उसका फिल बोलनेगा तो वो ज्यादा अल्ला के यहां पासंदीदा है मौलाना मुहमन कातुर साब जानौत विरह अले फर्माते है कि जर्मियों में किसी को थंडा पानी पिलाओ तुझे कहने कि जुरूरती नी पड़ेगी कि मेरे लिए दुआ कर दो तो उसकी अकडिया बोल उठेंगी खुदा तेरा बहला करें उसका अंग अंग बोल उठता है प्यासे को पानी मिलेगा उसकी अकडिया दुआएं देंगी भूके को रोती मिलेगी उसकी अकडिया दुआएं देंगी नंगे को कपड़ा मिलेगा, उसका दिल दुआएं देगा, परेशान आल कि जब मदद करोगे, वो तुमारी को सामने कहे या ना कहे, बलकि जेतर ये है कि तू सोया हुआ हो, और वो तेरे लिए सरसदे में रखकर दुआ करे, या अल्ला, फुला बंते ने मेरे साथ खलूप क वाक्षा इवक्त था, हजार रुपेया महीन दिया करता था अल्ला वाले को खर्च के लिए, शुप्याने सौरी रह्मतुल्ला अले साज्जित के वकत पर करते में रखकर दुआ करते के लागी यह या बर्मकी ने मेरे पेट की कफालत की मेरी दुनिया की कफालत की मेरी दुनिया की शरूराथ शरूरी आत्मिक कामा और परवर्जिगारे आलम मैं उसके लिए दुआ करता हूं तू उसकी खबर की कफालत फर्मा शुप्याने सौरी रह्मतु लाले जैसा वली गुतब और अबदाल दमाने का दुआ करता इलागी मैदाने हशर में वलाका तिरुबा तिरा तुम निश्रा उख्रा जब कोई किसी की काम नाये और हालातियों बन निकलें यव्वाय भिरुल्मर अम्ही दुआपी ही ववपिय वसाहिबती ही वभनी अम्मा अबदा फूला कोई भी किसी की कामाने के लिए तैयार नहीं सुप्याने सौरी रह्मतु लाले सर सज्दे मेरत कर दौा करतें इलागी यह या बर्मकी की खियामत में कफालत फर्मा प्रमा अल्दीन युन्वाल कुन अम्वाल हुम बिल्ली सिर्रण वाला नियतन् वलहुम अजरुम हिंदा रभ्द हिं वला खौक अलैहिं वला हुम्यादनू शुपा करिक न्ला के नाम हुम्पे खरत कर दौा करो एलानिया कार पर खरच करो अल्ला करमाते हैं उसके लिए बहुत बड़ा अजर है और उसको चाहिए कि वो अल्ला की साथ पर यकीन करें मगर दोस्कों यह सारे का सारा मामला अपने हाथ के साथ लगा हुआ है कुझूरों की तिजारत करता है हुजूर आथ में लिये हुए चल रहा है आदी कुझूर खा थुका है आदी बाकी है शाइल ने सवाल कर दिया आपी कुझूर उस्वकीर को दे दी चंग दिनों की बाद मौत करीब आई वसीयत की वारिसों को मेरा सारा कुझाम अल्ला के नाम पे सब्का कर देना मेरी नाम पे इसाले सबाब कर देना मरने के बाद लोगों ने यूई कर दिया किसी ने खाम में देखा पूछा बता क्या गुजरी कहने लगा यहां का मामला बिल्कुल निराला यहां की काव कारोबार बिल्कुल निराले है और कहने लगा रब्यात्वर की कसम जितना अजर जितना सवाव जितनी जजा मुझे आदी खुजूर की मिली इतना पूरे गुदाम का नहीं मिला वो मेरे हाथ की थी वो मैंने अपने हाथ के दी थी उसमें कोई रिया नहीं उसमें कोई दिखलावा नहीं उसमें कोई नाम बड़ी नहीं थी बाद में आने वाले लोगों में मुला जे चुका है आलुकदारी को चुकाया तुम हमारे यांग उठाय करते हो हम तुमारे यांग ठापे यां अद्ला बद्ला किया कैता खाम मेरे अक्वर की खसम मुझे पूरे तुधाम में से कुछ ना मिला खरमाव अल्लैस लिलिन्सानि इल्ला मासा नहीं मिलता आदमी को मगर उसके आपके करतू। लेने वाले को भी सर्मिंत की नहों। और इसे भी रियाकारी का मुका नहीं। करो, सबाह न करना लो, खतम न करना लो, अपने लिए दिये को। इलहुलालमीन खतम कैसे हो जाता है, पर बाद कैसे हो जाता है, जाया क्यों कर हो जाता है। इसके मुप एहसान जतलाने से, उसे जलील करने से, आज तु बाद मी बनता है। कल हम तुझे जखात दिया करते थी। याद कर फुलाने वकत में मैंने तुझे कुर्टा पहनाया था। याद कर फुला वकत में हमने तेरे साथ यू सलू किया था। अललान का पुरान कहता है। मेरे बंदे का कले जाईक घठा ओर मुझे तकलीव ओती है। और किसी बंदे को तकलीव देना मेरे यह अंजय तो यलिया याद यू प्रमाते है। सब्से बड़ी इबादत सब्से बड़ी नेकी शेख अरदिवल अजंग हदर्त मौलाना सेयद हुसान अमसामदनी नंपर अल्लाह मरताज़ा हूँ अल्लाह ताला की क्रोड और रहमत नादिल हो इस मर्ग मुजाहिश की कबर मुबारच पे आमीन को हदर्ते वाला की खिद्मत में 16 मही में रहने का इस्वाब हुआ जोतियों में बैठा इन लोगों की बड़े बड़े आलिम तश्रीफ लाते था इंडुस्कान के भी और दूसरे मुलकों के भी और हदर्ते वाला पे वजीफा पूस्ते थे तो कुछ बताएं हमें आप ऐसा वजीफा करें जिससे नेक बन जाएं सुभान अल्ला उस वक्त मुझे समझनी आता था मेरा बस्वन था अब कजर होती है फर्माया करते थे सबसे बड़ा वजीफा ये है कि किसी को बताओ मत जिन्दू हो मुसल्मान हो मरद हो औरत हो असका के जन्वर हो जानकार कोई भी हो किसी को दुख मत और अगर आप सोचे तो ये बहुत मुश्किल वजीफा है ये जिर्द बड़ा मुश्किल है तस भी फेरनी आथान है नफिल पर में आथान है लेकिन इस वजीफे के आमल करना बड़ा मुश्किल है ये आदमी अपने आप को बचाए कि किसी को ठताना नहीं किसी को परिफान नहीं करना मैंने आप से खरज ले लिया के एक महिन्य भी दूंगा आप ने पीछे ठिर रहेंगे साल गुजर गया ये तताना नहीं मैं नुजबिल्ला किसी की ठीबेक्पी के बारे में खलक ख्याल करता हूँ ये किसी की आब दू को चकर, ये किसी को चताना नहीं तमान फूर के इसमें दाखिल है सफर में, अगर में, घर में, कारोबार करनें के सारी जिंदिगी में अगर आप होते तो ये मसला बड़ा मुश्किल है कि आदमी दूसरे को तकलीफ ना दे हमारे यांता सारे तकलीफ दे करके काम बनते हैं जब तक दूसरे को तकलीफ ना दो उस वकद तक आदमी की बढ़ाख मनी कलता है और हमारे मुलब के लोगों के मिजाज बन गया मजबूर थे कमाओ जितना ज़्यादा मजबूर देखो, उतना ज़्यादा कमाओ अज़ों के जाके देखो अक्षेशनों पर जाके देखो वो लूट, खशोट है वो गंग जिक्ता है वो मुसाफिर इतना मजबूर है कि अल्ला पात ने करस खाकर सुन्टे माफ कर दी, नफिल माफ कर दी, फर्द नमाज में आज भी माफ कर दी अल्ला मिया जान का था, कि सफरवरी से किलीव से चीज़ है मुशाफिर फर्द अल्ला मिया ने तरस खा कर सुन्टे माफ कर दी, नफिल माफ कर दी, आज़ा फर्द माफ कर दी मगर मुस्रमान करता है कि इन मताफरों की जेव कातो, इन मताफरों को नंगा कर दो, इन मताफरों से जो कुछ भी है वो यही पर खेंच लो, किसी अस्टेशन पर जाके देख लो, चमाम चेट करने वाले लोग मर गए खबरों में चलेगी। जहर भी मिला करके बेच दालो, कोई बात नहीं। चार दिन की कुफ्की वी होटी देख से रहे हो, कोई बात नहीं। सारे अपसर मर गए, सारे गाक्तर मर गए, कमाम इंतजामिया वाले लोग मर गए, और अगर सराप अपका चल गाए, को फुला जगे से दो दुकुंदार लग रहे हैं, तो आप फॉरन पहुचेंगे के उच्छे भी माल मिलेगा, उच्छे भी माल मिलेगा। माल बटोरों, कितना बटोरा चाहते हो। मैं भी कहता हूँ, कि हम कितना माल बटोर रहें, बहुत मुम्किन है कि न हमारे काम आए, न हमारी औलाग के काम आए. अलाप ऐसे, नदर जालो, दुनियों में क्या हो रहा है इस वहक्त? किसी जमाने में लोग मसाफरों के बड़ी खिदमत किया करते थे बलके मुश्रिकीन मक्का करते थे अबु जहल इतना बड़ा काफिर होने के बावजूद सक्तू पानी में गोल कर चोप में ख़र होकर के पिलाया करता था लोगों अमयाब ने खलक लोगों को पानी पिलाया करता था अज़ मुशल्मान के पानी को मांग करके देखें आप कौन किसी को पानी पिलाता है और अब समाम जन्नती बने फिरते हो इमाम अलंबिया स्लल्लाब तालाल सलम ने रिशाद सर्मा दिया कि साथ आजमियों कर से अजीन की चाओं में जगे मिलेगी उनमें से एक भूपी है जो मक्तितार पर सदका करे अल्ला की साथ जाने और वो जाने किसी को कोई पता न चल सके बस अल्ला तुबारिक वताला के नाम पर वजूती दिया उसको दे करके भूल जाए मालिक बिंतिनार रह्मत अल्ला आले तश्रीफ ले जा रहे हैं गुजर रहे हैं इकिलाके से गुजर से गुजर से एक जगे कर लोगों का मजमा लगा हुआ देखा फरमाया क्या बात है बता चला शाहदा मकान बनाने के लिए महल बनाने के लिए संग दुञाद रख रहा है बहुत बड़ा महल कामीर करना चाता है मालिक बिंतिनार रह्मत अल्ला इन्य महल बनाना है उसने ब़ताया जी इस किसम कर नक्सा बनाया गया है फर्माने लगे कितना खरच होगा शाजादा कहने लगा उस दमाने में के दो लाग रियाल करचोंगे मालिक बिंदिना रह्मतुलाल फर्माने लगे बहुत मुम्किन है कि इस महल के बंते बंते तेरी मौत आजाए बहुत मुम्किन है ये बंकर तैयार हो जाए पिर तेरी मौत आजाए, तू इस मेरी आईश भी न रख सके, तू इसकी चमक धमक तो देखने भी न पाए, बहुत मुम्किन है, कुछ की लोड़ी आईश करने के बाद है, अब सोच करता हुआ, अखरत के आत मलका हुआ, दुनिया से चला जाए, अगरत मालिक बिन दिना रह कभी निकलेगा नहीं, अमेशा मेशा के लिए उस महल में रहेगा, और उस महल के आगी बड़े बाद बगी से होंगे, बड़ी बड़ी नहरे होंगी, बहुत आला किसम तपाग और बगी कर गुर्शन महल होगा, अमेशा मेशा के लिए तीरा रहेगा, न तेरी मौत आएग मुझलमानों में यकीन का दमाना था मैं बिल्कुल आपको सारा रुपया दे देता हूँ मगर अमारे याँ दस्तूर है जब कोई मुवादा हो जब कोई लेंटेन किया जाए तो जान बेन के दस्कतों नी चाहिए लिख पढ़ों नी चाहिए मालिक दिना रह्मतुल्लाली ने खागज निकाला और लिख दिया मैं अल्लापाक जल्ले जलालू की करब से वाड़ा करता हूँ शाहजादे जैके जन्नत में एक महल मिलेगा शाहजादे में महल पसंद कर लिया आज कल का होता है तो मौलवी पैसे मारने का जंग बना रहा है जाजा तेरे जैसे अजारों देख रखी जन्नत मिलेगी तो यूरी मिल जायेगी करप नहीं जजबा नहीं मौबबत नहीं शाहजादे ने दो लाक रुपया उठाकर के मालिक बिन्दीना रह्मत अल्या के अवाले कर दिया और वो लिखा हुआ कागज जो था वो खुब सबान लिया और मकान बनाने का इराथा करते थे थे हैं वो भी अल्ल्या मालिक बिन्दीना रह्मत अल्या पुछ नहीं उठाकर दिया के आज यतीम ब्रफाकीन हो मालिक बिन्दीना वह चिंप अहल सब कर रह सा अल्मागान ने लिख़ा है सुबह से शाम तक मालिक बिन पिनार रहमत अलही के पास रोजा इफ़ार करने के लिए एक प्यूदी बाकी नवी कमाम का कमाम अल्लह के रह में खरक करती है हाथ लोगों को देती है मुरीद करने लगा अगरगी शाम का रोजा की चीज से उतारोगे परमाया तुने उत्लों के पिना बुटाया एक ठका रख ले थे जो जूबह आ जाती अब तो खत्म है मामला अल्ला हुगनी सेदा आशासिदीका रजी अल्लह काला अन्हा को फारुक आदम रजी अल्लह काला अन्हा को ने बारा महीने का खरक तो बारा हदार रुपया यकदम भेजा साल का खर्चा हमारी मा के लिए आशासिदीका रजी अल्लह काला अन्हा के लिए फारुक आदम रजी अल्लह काला अन्हा ने भेजा जब खात्मा में गश्री लाके रखी अल्लह कमी अम्लमुमिनी फर्माने लगी मेरे और इस दालत के जर्म्यान कपड़ा लचका गै मुझे ये दालत देखते हुए भी शरम आती है आशासिदीका रजी अल्लह का लिए उन्हाने रो दिया फर्माने लगी मुझे याद है मैं सरंसाहिद का इनात अधरत मुहम्मद रर्सूललह उल्लह के लिए रोटी पकाया करती थी कभी आटा स्थानने की लोप तुलाई हूप मार दिया करती थी जो काता होता था जो गात उड़ गया और सोड गया वाकी बीच में पकाया करती थी और फर्माती है सैतून के तेल का दब्बा घर में रखा था वो खतम हो चुका था उसकी संचंड बाकी थी नीचे सराशी गात बाकी थी मैल कुछ एल सा लगा हुआ था आईशा की ठीका फर्माती है मैंने जो की रोटी पे वो मेल कुछ एल साच्यू पर दिया मदनी करीम सुल्या सल्लम नोश फर्मा रहे थै और फर्माने लगे आईशा कियामत में इस न्यामत का भी सवाल किया जाएगा आईशा फर्माती है मुझे ये तौलत देखते हुए भी शरम आती है मेरे आखा ने बड़ी तंगी की जिंदीगी बसर फर्माई तीन तीन दिन के फाके चार चार दिन के अमूमल फाके जाया करते थे सारा दिन सरकार मदीना ने सुना चांदी तक्षीम फर्माया और शाम को आ लिए है ऐसा फर्माती है हुदूर ने मुझे पूछा कर में कोई खाने की चीज़ है के नहीं मैंने अरब कर दिया अल्ला का नाव बाकी है ऐसा फर्माती है सरकार मदीना ने मुझे पूछ कर भूप की आलत में नियत बाम ली किस तरह से जिन्देगी फरादर गुदारी है मुहम्मद बदिनी अल्लाव अलेहीं बूद्रों के लिए सीमो जरो गोहर तक्षीम हो रही है और अपना हाल ये है कि चूले में आग नहीं जलती है कपड़ा पूरा नहीं है और फिर सिक्राइट कभी नहीं है अल्लाव मिया ने खुद पूछा ऐ मेरे महभूद अगर आप खर्माएं यह ओध पहार सूने का बना दू जहां आप जाया करेंगे यह आपके साथ आप चला करेगा अरज किया और मेरे परवर भी गार में फकीरी में रादी हूँ और मैं फकीरी में रादी हूँ अल्लाव अलेहुद अश्छा वो ऐसा सिद्धी का फर्माती है कि मुझे यह जालत अच्छी नहीं लगती इस गश्छी को परे ले जाओ मेरे और इसके दर्मियान में कपड़ा लटका दो और खादमा से कहा जाओ मदीने की कलियों में अलान कर दो आओ मुटाजो आओ गरीबो आज ऐसा सिद्धी का खेरात बाद रही बारा महीने का खरत है साल बर का खर्चा आया है फर्माती है कि असर्स के वक्त सब समाम का तमाम तफ्षील कर दिया है खादमा कहती है शाम का वकट जब आया आईशा सिद्धी का रदियल्ला उतालाना के पास रोजा इस्थार करने के लिए खुजूर का दाना को यी नहीं रोटी नहीं खानी पीने की कोई भी चीज मों जूत नहीं खादमा करे लगी आपने कुछ थोड़े से दुचार आने रख लिये होते अब फाके से बैठी हो पानी पी कर बैठ गई हो रोके फर्माने लगी तूनी चांती इमाम अन्बिया सुल्लाओं का यही तर्क आमल का और यही हुदूर की वसीयत और नसीयत है जो दौनत की तरफ पढ़ेगा आखरत बढ़ बाद हो जाएगी मालिक बिन्दिनार रह्मतुल्लाओं ने लिख करके दिया दावलक रुपया पैसा तो लाज़ा जादे से ले लिया सारे का सारा दिन पर में पक्षीम कर दिया तीसरे दिन ये चौफे दिन तीसरे चौफे रोज साध्युत के लिए मालिक बिन्दिनार रह्मतुल्लाओं ये मुसले के खड़े होने लगे तो पैरों में अंकेरे में खागज लगा नबी सच्चा तेरा नबी सच्चा तेरा खुदा सच्चा मैंने जन्नक में अपना महल पा लिया मुझे वो बहल मिल गया जिस महल के लिए तुमने वैदा किया था बात है सारी यकीन की तो हुदूर अकरम तुमने बेरिशाद फर्माया कि साथ आदमी और में से एक वो भी अर्फ यादीम के साए में होगा छो में होगा जो सबका और खेरात जुपांके करता है और इस नियत से करता है कि बस अल्ला जाने और मैं जाना कुरान करीम में अल्ला के लांग खर्च करने की बहुत मुली फुदिल्ट आई है और एक और चीज़ खास तोर पर जो हमें खटकती है उसकी भी जजाहत फर्माई है फर्माई है अज़ आँ के करता है और इस नियत से करता है कि बस अल्ला जाने और मैं जाना कुरान करीम में अल्ला के लांग खर्च करने की बहुत मुली फुदिल्ट आई है और एक और चीज़ खास तोर पर जो हमें खटकती है उसकी भी जजाहत फर्माई है फर्माई अश्यकान याईदुकुम फकर शैतान तुमें ये कहता है कि अगर सिमने य्यु लेने करें सम्स्राइदद जारी रखा आंग तो कक ल को तुम खुद हो जाोगे कंगान हो जाोगे इस तुमारे पास कुछ नहीं रहेगा अगर तुमने य्यु फिशलत जारी रखा जब भी तुम अल्ला के नाम पे सद्का करोगे खेराख करना चाओगे किसी मिश्कीन और मुहसाज को देना चाओगे अजीब अक्रबा यतीन दिवा की साथ सलूप करोगे किसी हमसा करीब की साथ सलूप करोगे शैतान तुमें फारण कहेगा ठोड़ा देए, ठोड़ा देए, अगर युई तुभे करा तो तु नंगा हो जाएगा अल्ला मियाँ फर्माते है शैतान का यह वादा और मैं तुझी वादा जेता हूँ आजी वादा हूँ आजी पयुनम्म मछिरतन मिनुla मिलादुला कि शापन कुझी फकर का वादा देता है करीभी याद दिलाता है तो नंगा हो जाएगा मुकादले में ने खुदा जाएगा करता हूं बख्षिश का और बरहावे का श्याप्ती का तुम मेरे नहां पे देता जा मैं बरहा का चला जाओना अल्ला मिया फर्माते हैं अल्ला हुआ वासियु अलीम नगो पीने वाला हूं मेरे खजाने में कोई कमी नहीं अल्ला फर्माते हैं मैं अब देखूँगा एक तरब तो मेरा बादा है एक तरब शातान का बादा है मैं देखूँगा अब तो मेरा कहना मानता है ये शातान का कहना मानता है शारे मसाइल रियाद से दिखलाने से बचाने के लिए हैं इमाम रजाली रह्मत अलाई ने अपनी किताब में लिखा है कि एक जगे पर एक जलख था नोगूष की पूजा करने लगे नोगूष की पूजा करने लगे जैसा कि हमारे मुल्क मेधी रुवाद है वहां एक आविध रहता था अलावाला मुझको जो पता चला तो वो कुल आड़ा लेके चला मुझको कातने के लिए कि लोग शिर्क की बिमारी में तपर गए तबा हो गए मैं इस तरह कुछ काता हूँ न रहेगा बात और न बगे की बातरी यह आगा शिर्क बंद हो जाएगा तो रास्ते में शाटान आदमी की शकल बना के मिला और प्रश्मीदी काहां चले लगा ज़्क आपूंगा किसपर लोग बनते मान रहे शिर्क हो रहा है खुदा कि जाप के जिवा तो तेरह क्या दिगरता है तुझे का नुक्सान है मैं अच्छा शिर्क होता रहे, मेरा नुक्सान कोई नी मख्लूब शिर्क में मुब्तला होकर तब होती रहे आखित बरबाद हो जाए, दुनिया बरबाद हो जाए मैं बैठा देश का रहूँ तो शैतान में और उस अबली में उस्ती हुई लड़ पड़े आपस में, अल्लावाले में शैतान को उठाया और वमीन के पतक के बाद, और छाती बिखर बैठा, शैतान कहने लगा जरा मीचे उतरी हो तो बात मताऊंगा तुझे, जरा मीचे उतर, उसमें का क्या आख बता हो, तेरा क्या मतलब है, कि इस तरह तो काटूँ अधा थिल्ट बंद होगा, लोग अल्लाव प्रेगे, उसमें कर बात सूंगा अगर सुझे अल्लाव याल्ला करनी मुकषूद है, और लोगों का सैदा मुकषूद है, तेरे तक्ये के निचे दस रुपे रोग मिला करेंगे, तू गरीब ओं को तक्षीम करियें, भूपों तो तो पते बरेगा दुआ करेंगे कितरे हो पाद होगा। दस रुपय रोज मेला कहेंगे तेरे सिराने के नीचे, मगर इस रख तो ना कार। शूभी दी बचारे कप आगे काद गूँग। उठेका भी यह कोई कम नेखी तो नहीं। और उस जमान में के 10 रुपय, आज के 10 रुपय में जो फोक मारने धूड जाए। कि 10 रुपय में तो खुदा जाने कितनों कपेट बरेगा, कितनों को कपड़ा पहनाऊंगा, कितनों की दवादारू करूँगा, कितनों की मुश्किन आपान होगी, दरख कातने के मुझे क्या मिलेगा। जोपी जी को समझ लिए आई कुलारा रखा आप उसले के बैठ गए। राप को सोए, सुबा को सराने के निचे से वाकी ता सरसाइ मिले के लादा रखाई। यह तो मदे हो पहे गए। और अल्ला किरा में खरच कर दिये। दूसरे दिन जी सराना उठाके देखा तो आपको फिरता फुर्पे मिल गए। उसले के शाथान है तो सच्चा भई। तीस दिन सराना उठाया तो हाई नी। दरी उठाके देखी कि जल्टी में रख गया हो। वहाँ भी लेग। चारपाई के निश्चे जांक रहे हैं मिल्टी पुरेज रहे हैं। उच्छा दीता उपर गिर गया हुआ ही नी। वह तरा थे। तो लगा अच्छा फिर उठाक उलारा और फिर उठाकी तरफ करें। और फिर आपके में मिला। इमान गजाली रहमतु लादे ने लिटका है। जान चले उठाके लगशेथ करते हैं। उठने कर वह बताया था तो जो जासुर पही मिला गरें। जान लेवान होगी आदो देन से मिले आज से मिल्थस नहीं मिला। एक अन्न भी नहीं वहां तो। अब जो शैतान में अरुथ वली में पुष्टी हुई, अब वली नीचे और शैतान उपर अब वो नीचे जबा लिया और शैतान उपर चड़ा कर लगा तो तरह पैर ये बात बता, उस दिन तो तू नीचे था मैं उपर था, आज मैं नीचे था उपरी पिछा वजाए तो कहने लगा मैं नेजिए बैमारी मुझ झेह हुष़््टा, उसदे के बताता है उस दिन तेरा पिश़्ा令 गुष़्ा स्रो एंथ लिया था, उस दिन जो तेरा पिश़्ा उपका नंज सुए ती कि वह उल्ला की रजा के लिए थी और आमा के लिए थी लिए उसमें प्यारा कुछ शामिल ना था आज के खुछ्छे में यहीं शामिल या ना तो जटो पहें कि उनी मिले। इसलिए मिलावत होगे गुछ्षे में इसलिए मैं उपर आगे और जनाव नीचे जलेगे। तो लगाने लिखा है कि अगर गुष्षे में मिलावत हो जाने से शैतान के निचे आगी आगाता है। इसलिए ने फर्माया कि रियादकारी से बचना है। बिखनाने से बचना है। कई लोग नमाल पढ़ते है। जब लोगों में नमाज पढ़ेंगे, ओ, लम्बा थदा, लम्बा रुखों, बड़ी लंबी अस्का याद, बड़ी लंबी खिराद, और जब अकेला पढ़े, तूचल में आया थक थक थक, असम तीर वोग एरी तरके, देरी नमाज, बात इमामों का यह आल है, जमाज कराव पढ़ेंगे तो बड़ी लंबी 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 लमाज, और बात में दो सुन्दते अगर पढ़ नहीं हैं तो मुक्तुदी तारे खड़ें, मुली था पढ़ेंगे, जले भी गए, इतमाम चीज़े दिखिलावे में सामिल है यह, और अल्ला पाप दिखावे को रियाकारी क वो खतल पसंद नहीं करता है, वो सकाथ हो, वो नमाज हो, वो अज हो, वो इबादत हो, वो खेराब को, कोई चीज भी हो, अल्ला पाप कहता है, जो करना मेरे लिए कर, उसमें किसी दिखावाना कर, और लोगों को क्या दिखाता है, लोगों को तो तो चुझे आंगे कर दो दो नहीं करता है, जो मेरे लाम पर तुम खरत दो गए, मैं मालिक तो नहीं हो, विमारी खरत दो ना, मुकद में खरत दो ना, परेशानियों में खरत कर दो ना, मजूलियात ना, करा दूना और अगर तुम से रभ लिव दिल्ला करा गए वर्माव ल्लाहु याई दूकुं वग्जिरत अमिनु वग्जुला सब्के कहने तो मेरी तरफ से बख्षिश कवाईगा है कि बड़ी बड़ी बात है कि खुद माने की लिए फर्माए कि जब तू आयागा में तेरे लिए जन्नत से यार लिए खराए बड़ी अच्छी बात है करता कि उनके तोड़ी ती लगावत हश्र में काम आ गई उनके तोड़ी ती लगावत हश्र में काम आ गई मज़्धित है मज़्धित है जिस तूमे मेरे घज़राई हुँभी वश्री सलाग करती है क्या मज़े की दात है हिमाम अलंभिया सल्ल्याओ ताला लिए अबात दें उस लाज़ाओ की तरा से लालो आ बना भी कहां कै बना भी जो अपनी जूर्यात में से निकाल कर अपने खर्चे में से निकाल कर मेरे नाम पर दिया करते थे जिनका ये ख्यार था कि हम इसका गदला लाँ से आदिल करेंगे इतना करने वाले लोग से क्या बताओं के गुदिश्टा गमाने के लोगों ने किस किस तरीके से कमाई करके अपने आखरत को गदा आज हम आखरत का पर नाम भी ने लेते हैं मैं तेरे दिमाग में के ताथ ही नहीं कि हम इस दुनिया को छोड़ भी जाएंगे खबर की जिंदगी भी आएगी अशर भी आना है खियामत भी आनी है फुल्षरात भी आनी है अम्योंगे के दिमाद मुझे ये बात आई हैं अलाकि मैं और आप उस नभी के उम्मत ही है उससरकार उना भी नात लतलम की उम्मत ही है मैं अप्ता की हुजुर्ब में आधी रुई और मैंने जाकर कि अपने अप्ता से आथ मैं आधी रोशी कर रख भा रख दिया मदनी करीम सुलाचनलम ने पूछा का अंच लाई मैंना रज़ किया मेरे अप्पा की इंजिल के साथे के बाप एक रोटी मिली थी आपी मैंने खा ली आपी आप अप्पा के लिए बचा लाई हूँ पर सारे मदिना सुलाचनलम की आंचे में आँसु आ गए खर्मा ओ लखते के दर ओ नूरे नजर सुलोटी का तुखला देखा है इस तंगी से इस रुठरिश से इस परिषानी से सिंदी की गुजारी और आवादन गुजारी यह नी जो हुदूर मद्बूर से ऐन्यान बार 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 पूचा है तो हो तो जावत के अमदार लगा देखा है आज हम पूचों इंसे कि एहले बैद की मुभबत का दावादर पे इस खना बाड़े बाड़े फिरते है जालत के पीछे धनाज मात है रोखे मात है अल्मात के तुरान को नी मांते नभी के पर्मान को नी मांते आज में बतलाओं के एहले बैद की मुहबत हम करते हैं यह तुम करते हैं सुर्कार मदीना स्ल्ल्लाहु से श्रीव लाए लखके जीकर के जर्वादे पे साथमति स्वारा के मकान पर जर्वादी के खड़े होकर फर्मा बेची मैं घर में आऊं दाखिल हो सकता हूं अंदर प्यालादाई पहले तश्रीव लाने से पहले अपनी चातर अंदर फैक दो अजूर्य कर्म स्ल्ल्लाह सल्लम ने चातर फैंटी अंदर तश्रीव लाए करमाया बेची क्या हुआ रोक एरस करने लगी अबका इतना कपड़ा नहीं है बसंत को सुखा इतना कपड़ा मेरे पाप मौदूद नहीं कि पूरा प्रसंत सुखा तश्रीव के मारे आप्मी चातर मांग ली कि अब तक इस आमरे नंगी कैसे हैं यह है नगी करीम सुल्यक अलम की बेटी का उत्वा अथना और यह है उसकी जिंद्गी जिसका नाम लेकर आप दर्मास्मित अलाई जा रही है जिसका नाम लेकर आप बालों परमेटी जा रही है अगर नभी की बेटी से मुखवत करते हो तो आओ क्यों मारे मारे ठृते हो क्यों तुम ने रात इंचक्तरमादी बना रखी है शूट मी फोड़ते हैं नभी की जैटी के आप बदन चुपाने के लिए तपरानी आप तुछ खा रहा है तुछ खा रहा है मुसल्मान कहला तो अपने आपको फूद खा रहा है तो आगे तर रहा है कि हम अपने आपको गदलेंगे कि कौंसा वक्त होगा कि हम अपने आपको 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 के लिए से यार करेंगी अपने आपको आपको प्रहेजगारों के लिए दिल की प्रहेजगारी इस्ट्यार करो जिमाग के अंदर प्रहेजगारी पैदा करो अपने हाथ के अंदर तक्वा इस्ट्यार करो अपने आख में तक्वा पैदा करो अपने गातिन के निजाम में अल्ला सा खौफ पैदा कर तो राज को जोखिन को जोखिए आखिर बन क्या रहा है हमारी आप गौरों फिकर का माता ही हसम हो गया शहाबियाब ने शहाब एक्राम उप्रान इल्लाव तालारे मरियाइन में किस किस करा पर अपनी दिंपे ये पूरी फर्वाइए बाथ्षा होकर पाथ्षा होकर 6 आपी सिय्यदा हथा रगियादा नहाँ के पात गए हैं अम्मममीम में से हैं आखरी समा का इंबर अज़त मुहम्यत रसूल्लाह स्ल्ल्लाह सुल्म की घर्वाली है हम सर्मसलमानों की मा है सैय्यदा हथा रगियाल नहाँ और जाके कहने लगे कि आमें दुबर लगता है, आमें के शरम हाती है, आप अपने अब्दा, यानि हाजर के उमर के कहें, कि ये पेमंग वाले कपड़े के हमें छोड़ दे, अब तो फुटू आप बहुत होगी, अब तो इसनी संगी नहीं रही, तुछे मुल्कों के वकुद आते हैं, आमें शर कुछ जिंदजी बदलो, कुछ रहने बदलो अब तो आम्दुलिया अल्ला का करम है, तो आप ओ रही है, तुछ आप ओ रही है, तुछ आप मुल्मान चाते हैं, कि आप अपनी आनप को बदल ले, अब तो आप जादम रगि लाव ताला नू रोने लगे फरमाया अप्शा तो खुद बता है, इमाम अलंबिया अल्ला का जब आखरी वक्त आया, आपकी वखात हुई, आपकी मौता ही कैसे कप्रेश है, हमसा ने रो दिया, और स्यदा हमसार दिल लुटाला ना फरमाती है, मिरी आउंखों में देखा, इमाम अलंबिया अल्ला के आखरी लिजास में कई पेवंद ना कहते है, हमसार दिल लुटाला ना फरमाने लागे हमसा, अगरो दियो, मैं भी इसी हाल में जाना चाहता हूँ, आपके मुझे आप रहा का की खित्मत में जाते हूरे शरब नाए, हमसा कहती है, मैं समुझे को पेवंद भी एक दो लगा हुआ था, कम से सम् कमा करके ले गए यही लोग, और समया बुखलमानों के बाकैदा कहा, कि तुल मेरी के ग्रीज और कोई खरक ना करता, ऐसे भी के लोग ने, एक बज़र गैब बहुत बड़े मुखिस है, इनाम बुखारी रहीम उल्ला के दूश बाद है, हदी शरीप है, इस लिखे थे फॉर्टिंपेन उत्रमाने में पेने, कलम थी, कलम चरापते थे, छील पे थे, वो छील का एक तीफेने कर्फा करते थे, तो आखरी वकत आया, तो फरमाया, मेरे उसल का पाली इस छील के से गर्म करता, जिस्टे मेरे पुरान लिखा, अधी शरीप लिखी, पूछा क्यों, रोगिया, वनाया अधी आधी का वहाना बढाना चाता, इस छील के से मेरे पुछल का पानी करम कर लेना, जिस्टे मेरा आखरे दिखन कोगे, तांके मैं यारभ कर सकता, कि आए ते छील के का पानी के वुछल करके आया हूँ, जिस्टे मेरे माभूव दुल कि अल्ला पात मेरे दाडी दे शरम फर्माते ही है, मरने लगा, आखरी वकट आया, जाली दाडी थी, रोखी कहने लगा मेरे दाडी को जाट कर दो का कि मेरा भी काम दर जाए, उल्लमा ने लिखा है मरने के बाद किसी ने खाम में देखा, सूचा मता चाबुदरी, कहने गोप्न ने हीला किया, बगर मुझ्से अगर किया था इसलिया जाए जाओ ने लगा देखा, तो ऐसी हीले करा, ऐसे हाला पैटा करो, ऐसे जिंदगी पैटा करो, जिससे आखरत सशावास आख आख को सके, अल्ला का अखरत आख वस्पादा करते के जोखे पता कर माएं, आम मुहम्मदिन लडीति उम्डीत वम्डी तुम्डीत वाल आली वास्पादियु घर्रदी वात्तरों या लाथ उत्शा करते। या लाए क्या कार है जुनाकार है करन के अमीर वार है अम सब्सक्रण को माथ तरहें इला उलालमीन तुल उम्म्न की बख्षिश कर्मादे। दुल उलालमीन तुल उलालमीन की बख्षिश कर्मादे। आपके दिन्म परद वदा करने की शूर के जादा कर्मा हा। पिए ताह।